दिली में कोरोना की रफ्तार बढ़ रही है बड़ी ख़बर इस वक्ती आपको बता दे मौत का अंकड़ा भी तेजी से बढ़ रहा है सीम अर्वेन के एज़्रिवाल ने कल समिक्षा बैढ़ बढ़ बढ़ दिली में कोरोना पैट पसारता जा रहा है बहुत काकड़ा भी बढ़ता जा रहा है और फुर से कोरोना डराने लगा है और हालातों पर चचा के लिए मुखे मंतरी अर्वेंद के जुरिवाल ने समिक्षा बैठक बुलाई है कल ये बैठक होगी कोरोना के हालातों को लेकर चचा होगी अस्पतालों में क्या व्यवस्था है इस पर चचा होगी कितने इंतिजाम है स्वास्थ विभा कितना तयार है आईसियू बैड्स कितने तयार है इन तमाम मुद्वों पर चचा की जाएगी टेस्टिंग बढ़ाने पर जोर दिये जाने की पूरी-पूरी संभावना राजधानी दिली में एक बार फिर से वही पुराने हालात लोट कर आ गए है विशु जी जिस तरह से कोरोना अपने पैर पसार रहा है समिक्षा बैठा करने जा रहे है मुखे मंत्री अर्विन केरजवाल कौन-कौन से बिंदूओं पर मुखे रूप से चर्चा होने की संभावना मुखे रूप से तीन-चार बिंदू सर्चा के लिए है उसमें सर्थे पहला तो यही है कि गिस्तर संकरमन बढ़ रहा है तो सरकार को रहतियातन क्या उपाय करने चाहिए और दूसरा जो अस्पतालों में बेट की संक्या पढ़ाने को लेकर है और जो लोगों की भी सक्ती बढ़ाने को लेकर ताकि कोविड प्रोटोकॉल का लोग पालन करें संकर्मन को रोका जाए तीसरा है वेक्चिनेशन को लेकर भी कि कई वेक्चिनेशन सेंटर जो और भी बढ़ाने की बात है ताकि ज़्यादा ज़्यादा लोग उसमें शामीर हो पाए तो ये तमाम मुद्धे हैं जिस पर कि कल समीक्षा बैठक में चर्चा होगी मुक्तमंतरी के साथ स्वास्य मंतरी होंगे स्वास्य बात के समाम अधिकारी होंगे और जो बाकी अलग-अलग स्वास्य मंतरी का वो एलान करें कल शाम चार वजे मुक्तमंतरी निवास पर बैठक पुलाई गई है और उमीद है कि वहां से जुकी संक्रवन भी काफी तेजी दिल्ली में फैल रहा है तो असल में ये तीसरी लहर है या नहीं है क्योंकि दो दिन पहले स्वास्य मंतरी कह रहे थे कि ये तीसरी लहरी से अभी कहना जल्दवाजी होगी इसके ट्रेंड वो देखना होगा तो वो तमाम चीज़े हैं जिसको की एक्सपर्ट से साथ भी हो सकता है कि तर्चा में रखा जाए और फिर आगे की रणनीती सरकार तयार करेंगी कैसे रोकफाम भी हो और वेक्चिनेशन में भी तेजिया है तो ये तमाम चीज़े हैं जिसको की तर्चा होने की उम्मीद है करना बाबाब शुक्रिया विश्वी जी